Namste, Swagat h aap sabhi ka hamare YouTube channel Gravity of Knowledge पर। आज के वीडियो में हम बात करेंगे दुनिया के सबसे बड़े और प्रतिष्ठित पुरस्कार के बारे में। नोबेल पुरस्कार के बारे में कौन नहीं जानता, इसके बारे में आप सबने जरूर सुना ही होगा। विश्व में बौद्धिक उपलब्धि के लिए दिया जाने वाला सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार माना जाता है नोबेल पुरस्कार। नोबेल पुरस्कार Nobel Foundation के द्वारा Sweeden के वैज्ञानिक Alfred Nobel की याद में 1901 से प्रतिवर्ष दिया जाता है। यह शांति, साहित्य, भौतिकी, रसायन, चिकित्सा विज्ञान और Arthshaastra के क्षेत्र में विश्व का सर्वोच्च पुरस्कार है। इस पुरस्कार में 10 लाख डॉलर और एक प्रशस्ति पत्र दिया जाता है। Nobel Foundation की स्थापना 29 जून सन 1900 में हुई थी। ये तो हो गई नोबेल पुरस्कार की बात, लेकिन अब जानते हैं Alfred Nobel के बारे में। Alfred Nobel का जन्म 21 अक्टूबर 1833 को Sweeden की राजधानी Stockholm में हुआ था। ये Sweeden के उद्योगपति, रसायनज्ञ, इंजीनियर और एक आविष्कारक थे। इन्होंने dynamite नामक प्रसिद्ध विस्फोटक का आविष्कार किया था। इन्होंने कुल 355 आविष्कार किए थे। नोबेल को dynamite और इस तरह के विज्ञान की बखूबी समझ थी। दिसंबर अठारह में मृत्यु से पूर्व अपनी संपूर्ण संपत्ति का एक बड़ा हिस्सा एक ट्रस्ट के लिए सुरक्षित रख दिया। उनकी इच्छा थी कि इस पैसे के ब्याज से प्रतिवर्ष उन लोगों को सम्मानित किया जाए जिन्होंने मानव जाति के लिए सबसे कल्याणकारी कार्य किए हों। पहले नोबेल पुरस्कार शांति, साहित्य, भौतिकी, रसायन और चिकित्सा विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाता था, लेकिन 1968 से Arthshaastra के क्षेत्र में भी नोबेल पुरस्कार दिया जाने लगा। Nobel Foundation में पांच लोगों की एक टीम है जिनका मुखिया Sweeden की किंग ऑफ काउंसिल द्वारा तय किया जाता है। अन्य चार सदस्य पुरस्कार वितरक संस्थान के ट्रस्टियों द्वारा तय किए जाते हैं। Stockholm में नोबेल पुरस्कार सम्मान समारोह में Sweeden के राजा के हाथों पुरस्कार प्राप्त करना सम्मान की बात होती है। गुरुदेव Ravindranath Tagore नोबेल पुरस्कार जीतने वाले प्रथम भारतीय थे। इन्हें सन 1913 में साहित्य के क्षेत्र में योगदान के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था। तब वो ये पुरस्कार जीतने वाले पहले गैर यूरोपीय थे। सबसे ज्यादा नोबेल पुरस्कार जीतने का विश्व रिकॉर्ड क्यूरी परिवार के नाम है। सबसे पहले Marie Curie यानी मैडम क्यूरी और उनके पति पियरे क्यूरी को संयुक्त रूप से 1903 में भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। इन्होंने यूरेनियम से भी 100 गुना ज्यादा रेडियोधर्मी तत्व की खोज की थी जिसका नाम polonium रखा गया था। मैडम क्यूरी को दूसरी बार नोबेल पुरस्कार सन 1911 में परमाणु से संबंधित खोज के लिए रसायन विज्ञान के क्षेत्र में दिया गया था। सन 1935 में Marie Curie की बड़ी बेटी ईरीन और उनके पति को रसायन विज्ञान के क्षेत्र में दिए गए योगदान के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। 1965 में Marie Curie की छोटी बेटी ईव के पति हेनरी रिचर्डसन को शांति के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। पिछले साल यानी 2020 से नोबेल पुरस्कार में दी जाने वाली राशि को बढ़ाकर 11.18 लाख डॉलर कर दिया गया है।
देशों की बात की जाए तो अमेरिका सबसे ज़्यादा नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले देशों में प्रथम स्थान पर है, जबकि दूसरे स्थान पर जर्मनी, इसके बाद ब्रिटेन और फिर फ्रांस का नंबर आता है। अभी तक 10 भारतीयों को भी नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। इतिहास में दो बार ऐसा भी हुआ है जब किसी ने Nobel Prize लेने से मना कर दिया हो। सन उन्नीस में ज्यां पाल सार्त्र ने साहित्य का पुरस्कार और 1973 में ले डक थो ने शांति नोबेल पुरस्कार लेने से मना कर दिया था। सत्रह साल की उम्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली Malala यूसुफजई दुनिया की सबसे कम उम्र वाली नोबेल विजेता हैं। संतानवे साल की उम्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले John goodenough दुनिया के सबसे ज़्यादा उम्र वाले नोबेल विजेता हैं। इन्हें केमिस्ट्री के क्षेत्र में यह पुरस्कार दिया गया है। पुरस्कारों का निर्णय अलग अलग स्तरों पर किया जाता है। Royal Swedish Academy of Sciences physics, chemistry और इकोनॉमिक्स विषयों को देखती है। The Nobel assembly award medicine, the Swedish Academy literature के क्षेत्र का चुनाव करती है। शांति के लिए दिए जाने वाला पुरस्कार एकमात्र ऐसा है जो स्वीडिश ऑर्गेनाइजेशन द्वारा तय नहीं किया जाता, बल्कि Norway की नोबेल कमेटी इसका फैसला करती है। तो आज के वीडियो में हमने नोबेल पुरस्कार के बारे में विस्तार से जाना। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए विषय को विस्तार से जानने के लिए। तब तक के लिए thank you for watching.